नमस्ते बच्चों, सायराम पिछली कक्षा में हमने आखी द्वनी और चंद बिम्तु के भारे में भडाता है आप सबको याद है? ठीके, तो बच्चों आज हमने चाप्टर नमबर 16 सम्युत अक्षर के भारे में सीखेंगे, ठीके? तो बच्चों देखेंगे सम्युत अक्षर, सम्युत अक्षर का मतलब क्या है बच्चों? सम्युत का मतलब जॉइंट और अक्षर, जॉइंट लेटर्स, ठीके? जो इन लेटर्स को जॉइंट करके हमने नियोट्स बनाए सकती है, ठीके? तो बच्चों आज हमने समय तक्षर के भारे में सिखेंगे तो बच्चों आप पहली देखेंगे यह लेटर क्या है बच्चों चा तो बच्चों यह लेटर क्या है खा और यह लेटर क्या है बच्चों गह और यह लेटर क्या है गह तो इस लेटर को एक बार फढ़ेंगे ख गह गह फ़्यद से लेटर अभर गह So, when we take away this, when we take away this sound from this letter, this becomes half letter. Okay? We will take away sound A, it will halanth. Halanth. Thikhe? Tho, bachyo dhekhe yenge. In these letters, we will take away the A sound like this. Okay? It will become half letter. Thikhe? E half letter iqqa makthilabh khu. Gaaka half letter. G. G. Tho, iska sound kya hai, bachyo? Kh. It will become halanth. You put halanth like this. Okay? So, it becomes halanth. So, this is ye khaa. Ye kh. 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 Gha. Yeh, gha. Yeh, gha. Thikhe? Ishtarase, haam phadengi. Before, it was khaa. Khaisi bolthahi hai, before it was khaa. After using halanth, we will call it is khaa. Kh. You put our color halanth after khaa. Khaa. Gha, gha. Chaa, chha. Like this, we have to read. Yeh, samyuk takshar hai, bachyo. Dho, akshar, dho akshar hon se, milkar bantte hai hai. Samyuk takshar, akshar, dho akshar hon se, milkar bantte hai hai. Jaisi khaa, jaisi khaa, thra, hai. Pahalai khaa, akshar khe bharai me, dhekhengi. Chaa, kha, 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 adik, sha, equal to, kshar. Chaa, chaa, thra, second letter, thra. Thra kha, ise bantte hai, bachyo. Thth. Thth. Adik, r. Thra. Īk hai? Yeh, do akshar, milkar, than ke, throughout samyuk takshar, milta hai. ďk hai? Bhanate hai hai. Next. Gnaa. tshti letter kya hai, bachyo? Say letter hai. Gnaa. Nie. ज्ञा काईसे बनता है बच्चों जा हलन्त आफटर हलन्त ज अधिक न इक्वल टू ज्ञ ठीक है अब देखते हैं स्र सहलन्त सहलन्त स अधिक र स्र इस तरह से दो आक्षर मिलकर हम समरुतक्षर बनाते हैं अब कुछ समरुतक्षर के भारे में कुछ शर्थ भढ़िए क्षेमा ये क्या है क्षेमा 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 व्रक्ष कक्षा मित्र क्षेत्र पत्र ज्ञान एग्ञ विज्ञान श्रम श्रवन श्रमिक इस तरह से आप रीगिंग प्राक्रिस करेंगे आप देखेंगे ए नये शर्थ दो अक्षे मिलकर नये शर्थ यहाँ पर क्ष यहाँ पर देखेंगे क्ष अधिक क्ष इस तरह से हम लिखेंगे क्ष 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 न अधिक न अन्न ल अधिक ल इल भला स अधिक स कुस ब अधिक ब इस तरह से हम फड़ेंगे तो बच्चो आप सब लोग यह शब्दों को एक बार रीडिंग प्राक्रिस करेंगे और दो अक्षर मिलकर को रेडिंग प्राक्रिस करेंगे तो समिक्ष अक्षर का मतलब क्या है बच्चो दो अक्षरों से अक्षर दो अक्षरों से मिलकर मिलकर बनते हैं जैसे अप्षरा आप गाया एक मिलकर ताप रेडटर क्षर untuk파्राइब बलक प्राक्रिस करेंगे इसमक्राएज्ञ करेंष वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वात रेडिंगो ङुह्तर требै जैसand लि bits अव ख Narrator क्षर आप्र बच्चो आप्षर घर पर याच्ची तरह से रीडिंग प्रैक्टिस करेंगे आव ये शब्द को राइडिंग प्रैक्टिस करेंगे ठीके धन्यवाद